हेलो एवरीवन, जय सिया राम। और आज की इस वीडियो में हम लोग पंच भिक्खू की कथा या कहानी सुनेंगे। देखिए, अगर आप पूरे कार्तिक के मास में नहीं स्नान कर पाए किसी भी वजह से तो कोई बात नहीं है। कार्तिक मास के जो बाद के लास्ट के पाँच दिन होते हैं, एकादशी से लेके पूर्णिमा तक के, अगर आप उन्हें भी नहा लेते हैं, पंच भिक्खू का स्नान कर लेते हैं, पूजा कर लेते हैं, तो उससे भी आपको जो है कार्तिक माह के नहाए का बहुत फल मिलता है, पुण्य प्राप्त होता है। और आपको पंच भिक्खू कैसे नहाना है, पूजा कैसे करनी है, उसकी एक सेपरेट वीडियो बना दी है मैंने, चैनल पे है, उसे भी ज़रूर देख लीजिएगा। और देखिए, आप तुलसा माता के पास बैठकर ही जो है ना इसकी कथा सुन लेंगे। और अगर तुलसा माता आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आप अपने घर के मंदिर में भी ये कथा सुन सकते हैं। हाथ में थोड़े से आप या तो चावल के दाने ले लीजिएगा या फूल ले लीजिएगा। तो चलिए कथा को शुरू कर लेते हैं। एक साहूकार के बेटे की बहू थी जो बहुत सुबह उठकर कार्तिक के महीने में रोजाना गंगा जी नहाने जाती, पराये पुरुष का मुंह नहीं देखती थी। एक राजा का लड़का था, वह भी रोजाना गंगा जी नहाने जाता और सोचता कि मैं इतनी सुबह नहाने आता हूँ तो भी मेरे से पहले कौन नहा के चला जाता है। पांच दिन कार्तिक के रह गए। उस दिन साहूकार की बहू तो नहा के जा ही रही थी कि राजा का बेटा आ रहा था। खुड़का सुनकर वह जल्दी जल्दी जाने लगी तो उसकी माला मोचनी वहीं छूट गई। राजा आया, माला मोचनी इतनी सुंदर है तो इसे पहनने वाली कितनी सुंदर होगी। सारी नगरी में राजा ने हेला फिरा दिया कि जिसकी यह माला मोचनी है वह मेरे पास पांच दिन आएगी। जब तक उसकी माला मोचनी मेरे पास रहेगी मैं उसकी माला मोचनी नहीं दूंगा। साहूकार के बेटे की बहू ने कहलवा दिया कि मैं पांच दिन आऊंगी, पर किसी को साख भरने के लिए बिठा देना। राजा ने गंगा जी पर बिछावन करके एक तोते को पिंजरे में टांग कर रख दिया। वह सुबह आई, पहली पौड़ी पर पैर रखा। वह बोली कि हे कातक ठाकुर राय दामोदर, पांचू पांडो छठो नारायण भीषम राजा, उस पापी को नींद आ जाए, मैं सत की हूँ। नींद आ गई और वह नहा धोकर जाने लगी। तो तोते से बोली कि सुबह सुबह सुवटा गल घालूंगी हार, साख भरियो मेरा वीरा। सुबह बोला कि कोई वीर भी भला साख भरा करता है। जब वह बोली कि सुबह सुबह सुवटा पग घालूंगी नेवर, साख भरियो मेरे देवर। सुबह ने कहा, अच्छा भाभी मैं साख भरूंगा। वह तो कहकर चली गई। राजा हड़बड़ा कर उठा। सुबह से पूछा कि सुबह सुबह वह आई थी क्या, कैसी थी? सुबह बोला, आभा की सी बिजली, होली की सी झल, केले की सी कामनी, गुलाब का सा रंग। राजा ने सोचा कि कल मैं अपनी उंगली चीर के बैठ जाऊंगा, फिर तो मुझे नींद नहीं आएगी।
दूसरे दिन राजा ने ऐसा ही करा, अपनी उंगली चीर कर बैठ गया। वह आई, उसने वैसे ही प्रार्थना करी, बस उसको नींद आ गई। नहा के जाने लगी तो सुआ ने साख भर दी। जैसे ही राजा की आंख खुली, उसने उठते ही सुआ से पूछा तो सुआ ने कल के ही जैसा जवाब दिया। उसने सोचा, कल तो मैं अपनी आंखों में मिर्च डाल के बैठ जाऊंगा। तीसरे दिन आंख में मिर्च डालकर बैठ गया। सारी रात हाय हाय करके बिताई। वह आई, उसने वैसे ही प्रार्थना करी। राजा को फिर से नींद आ गई। नहा के सुबह से साख भरवा के वो फिर से चली गई। राजा ने सोचा कि कल तो मैं कांटों की सेज बिछाकर सोऊंगा, देखता हूँ कि मैं कैसे सो जाता हूँ। चौथे दिन वह कांटों की सेज बिछाकर सो गया। हाय हाय करता रहा, हाय हाय करता रहा, पर जब वह आई उसको फिर तभी उसी टाइम नींद आ गई। वह प्रार्थना करके नहा के सुबह से साख भरा के चली गई। पांचवें दिन राजा आग जलाकर उसकी साख पर बैठ गया। वह उस दिन भी आई, प्रार्थना करी कि आज भी मेरा सत रख लेना। राजा को फिर से नींद आ गई। उसने सुबह से साख भरा ली और कहा कि आप उस पापी से कह देना कि मेरे पांच दिन पूरे हो गए हैं, अब मेरी माला मोचनी मेरे घर भेज दे। राजा ने उठते ही सुआ से पूछा कि वह आई थी क्या? सुआ ने बोला, आई थी, अपनी माला मोचनी मंगाई है। थोड़े दिन बाद राजा के कोढ़ निकल आया, त्राही त्राही पुकारने लगा। ब्राह्मण को बुलाकर पूछा कि सारे शरीर में जलन कैसे लग गई? ब्राह्मण बोला कि यह कोई पवित्र स्त्री का पाप धरा है जिससे लगी है यह जलन। राजा ने पूछा कि अब कैसे ठीक होगा? ब्राह्मण बोला कि उसको तुम धर्म की बहन बनाओ और उसके नहाए हुए जल से तुम नहाओ तो तुम्हारी जलन कोढ़ सब ठीक हो जाएगा। राजा माला मोचनी लेकर उसके घर गया और साहूकार से बोला कि ये तेरी बहू गंगा जी पर भूल आई थी, यह उसे दे दो और कह देना कि अपने नहाए हुए जल से मुझे नहला दे। साहूकार बोला कि वह तो पराये पुरुष का मुंह तक नहीं देखती, तू इस नाली के नीचे बैठ जा, वह नहाएगी तो तेरे ऊपर पानी पड़ जाएगा। राजा नाली के नीचे बैठ गया। जैसे ही वह नहाई, जल गिरने लगा तो राजा के ऊपर भी जल गिर गया। उससे राजा की जो काया थी वो कंचन हो गई। पंच भिक्खु देवता जैसे साहूकार की बहू का सत रखा, ऐसे ही सबका रखना, कहते सुनते हुंकारा भरते हमारे सारे परिवार का रखना। इसके बाद देखिए हमने जो है ना पंच भिक्खु का दिया जलाना है, और वो जो चार मुंह का होता है, एक दिया तो हमने पहले ही जलाया था जो तुलसा माता के आगे जलाया था, जो हम मतलब ये कार्तिक नहाए का जलाते हैं। और उसके बाद जो हम पच भिक्खु का दिया जलाते हैं, अब हम वो जलाएंगे जिसमें एक तरह से ये हम हवन सा कर देते हैं। तो उसमें हमें दिया जलाने के बाद और आंवला और राई लेकर जो है ना गोल गोल इस तरीके से छोड़नी होती है और बोलना होता है, पुनो नहाई पड़वा नहाई, पांच रतन पच तीरथ नहाई, पच भिक्कम नहाई, आधे कालाई आंवला आधे की राई, राई दामोदर सांवला जिसने सृष्टि रचाई। राजा के घर उतरी पुत्री बनकर आई, राजा लाया ब्याह के रानी बन आई। चार चक्कर चार मक्कर चार दिए की लौ, मैं तुझसे पूछूं श्री कृष्ण कब निस्तारा हो। जब आएगा कार्तिक का महीना नहाएंगे कार्तिक तब निस्तारा हो। तो देखिए इस तरीके से आप जो है ना पंच भिक्खू की कथा सुन सकते हैं और ये इस तरीके से पंच भिक्खू का जो दिया है ना उसमें मंत्र बोलकर आंवला और राई छोड़ सकते हैं। और इसकी जो है ना डिटेल में वीडियो बना के मेरे चैनल पे मैंने डाल रखी है, आप उसे भी देख लीजिएगा।
और भी आपको kartik मास से रिलेटेड, गंगा स्नान से रिलेटेड सभी वीडियोस चैनल पे मिल जाएगी, उन्हें भी एक बार ज़रूर देखिएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगे, चैनल पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में जय तुलसा माता ज़रूर लिख दें। तुलसा माता की जय।